भाइयों, एक बार फिर से आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल में। इस वीडियो में अपन यहाँ पर बात करेंगे जो TRINBAGO T10 BLAST का आज के दिन का यहाँ पर मैच नंबर होने वाला है दूसरा, जो खेला जाएगा M T Irwin Surfers versus Store Bay Snorkellers के बीच में। तो इस मैच की मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा, बस आपको करना कुछ नहीं है, ये जो वीडियो है ना ये लास्ट तक वॉच करना है। एक चीज़ आप ज़रूर ध्यान में रखना कि इन लीग में ना थोड़े से एक्सपेरिमेंट हो रहे हैं, तो आपको ना स्मॉल लीग नहीं खेलना है टी टेन में, मैं क्लियरली बोल रहा हूँ, ज़्यादा आपको ध्यान, ध्यान, ध्यान देना है ग्रैंड लीग पर, ये चीज़ ध्यान में रखना। टेलीग्राम चैनल को अगर आपने अब तक ज्वाइन नहीं किया तो कर लीजिए, क्योंकि फाइनल टीम वहाँ पर, वहाँ पर आपको मिलेगी, उसी के साथ साथ प्लेइंग इलेवन भी आपको वहीं पे मिलेगा। टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है एक तो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, दूसरा कमेंट सेक्शन में भी सबसे पहले कमेंट में आपको टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है वो टॉप पर पिन किया हुआ मिल जाएगा। तो दोनों जगह से जाकर आप इजीली टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। बात करें यहाँ पर इस मुकाबले की, तो रात में बारह बजे मैच स्टार्ट होगा। मैच खेला जाएगा यहाँ पर सो पार्क स्कोरबर्ड टबागो में, बैलेंस सरफेस है। छः मैचेस हो चुके हैं, तीन जीते बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने, एक मैच चेज हुआ है और दो मैच यहाँ पर नो रिजल्ट रहा है। पहले यहाँ पर बात कर लेते हैं अपन यहाँ पर MIS की टीम की। तीन में से दो मुकाबले इनकी टीम जीती है और एक मुकाबला इनकी टीम यहाँ पर नो रिजल्ट रहा था बारिश की वजह से। ओपन करेंगे यहाँ पर के कालीचरण और गिड्रॉन पॉप। के कालीचरण की बात करूँ तो पहले में तीन, फिर अड़तीस नो डाउट और फिर दो हैं, और ये एक अच्छे खासे बैटिंग करने वाले प्लेयर हैं। उन्नीस मैच में इनके नाम यहाँ पर दो सौ चौरासी रन है और सोलह का इनका यहाँ पर एवरेज रहा। इनके साथ में यहाँ पर आएंगे गिड्रॉन पॉप, जो कि पहले दो मैच में जीरो पर आउट हुए, लेकिन लास्ट मैच में इन्होंने बयालीस की अच्छी पारी खेली थी और ये एक्सपीरियंस प्लेयर है टी टेन में। आप देखो तीस मैच में छः सौ चौहत्तर, बत्तीस का एवरेज, छः विकेट है। रिसेंट फॉर्म आप इनका देखो इक्कीस एक विकेट, इकतीस तैंतीस अस्सी दो विकेट दस है। सी कूपर है तैंतीस नो डाउट, पच्चीस नो डाउट पच्चीस, बहुत बढ़िया फॉर्म में चल रहे हैं। यहाँ से आएंगे एस रामभरन, पहला मैच खेले नहीं, दूसरे में एक ओवर डाला विकेटलेस, तीसरे में दो ओवर डाले वहाँ पर भी विकेटलेस है। लेकिन ऐसे ही प्लेयर होते हैं जो आपके लिए ग्रैंड लीग में काम आते हैं, क्योंकि देखो बॉलिंग तो करवा रहे हैं, भले ही इनको विकेट ना मिल रहे हो तो आप इनको ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। फिर आएंगे यहाँ से एक ऊपर दो नो बैटिंग दो है। यहाँ से S Duncan zero no batting छः नो डाउट है। के दिल्लोन पहले मैच में बॉलिंग नहीं मिली, दूसरे में एक ओवर डाला विकेट ले, लास्ट मैच में ये दो ओवर में दो विकेट ले गए थे और अच्छे बॉलर है, जब भी इनको बॉलिंग मिलती है विकेट लेते हैं। आप देखो सात टी टेन में छः ही ओवर डाले लेकिन आठ विकेट इनके नाम है। अंसिल नेड है, पहले मैच में दो नो डाउट, दूसरे में बॉलिंग एक ही ओवर की मिली, लास्ट मैच में दो विकेट थे, अच्छी बॉलिंग करवाई थी इन्होंने भी। अटो जेम्स का कुछ खास रिकॉर्ड यहाँ पर है नहीं। जस्टिन गंगू एक स्पिनर है, पहले मैच में जीरो, दूसरे में एक विकेट और लास्ट मैच में भी एक विकेट है। रमेश ब्रिजलाल पहले मैच में बैटिंग नहीं आई, दूसरे में जीरो विकेट और लास्ट मैच में भी जीरो विकेट था, ये भी लेकिन ग्रैंड लीग का बहुत अच्छा पिक है। अभी के लिए देखो मैं यहाँ से पिक करूंगा के कालीचरण, जी पॉप, यहाँ से सी कूपर, नीचे अगर चलेंगे तो यहाँ से के दिल्लोन, ए नेड और जस्टिन गंगू अच्छे प्लेयर हैं। बाकी बेंच में जो भी इनके प्लेयर्स हैं इनमें से कोई भी खेले उसके स्टैट्स आपको मिल जाएंगे। स्टार्टिंग के ओवर डालेंगे R Brijlal, S Rambharan, A Ned, death में आएंगे के दिल्लोन, जे गंगू और आर ब्रिजलाल।
सामने जो टीम है SBS की टीम, इनका ये पहला मुकाबला है और मोस्ट लाइकली इनकी तरफ से ओपन करने चाहिए मार्क दियाल और उनके साथ में आने चाहिए डिलोन डगल्स। मार्क दियाल है भाई, ये बंदा सीपीएल में भी बहुत सारे मैचेस खेला हुआ है, बहुत ही हाई लेवल का प्लेयर है और कैप्टनसी का मेरे हिसाब से सबसे बेस्ट चॉइस है, जो कि आपको बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों चीज़ें देगा। सत्ताईस टी टेन में दो सौ तिरानवे रन, इक्कीस विकेट है, बयालीस ओवर डाल के। रिसेंट फॉर्म सोलह जीरो विकेट, तेरह एक विकेट, आठ एक विकेट, जीरो और दो है। डिलोन डगल्स हैं, इसके नाम तीस मैच में पाँच सौ उनतीस, ग्यारह विकेट है। रिसेंट फॉर्म इक्कीस, तैंतालीस, दो विकेट, छः रन जीरो विकेट, एक रन जीरो विकेट, एक रन है। ट्रेंस हिंस हैं, ये इसका भी बैटिंग बॉलिंग दोनों का काम है। ग्यारह टी टेन में दो सौ पाँच रन, छः विकेट है, बीस ओवर डाल के। रिसेंट फॉर्म अगर आप इनका देखोगे तेईस एक विकेट, जीरो विकेट, तेरह जीरो विकेट, चार विकेट और तीन विकेट है। जैसे भूटान है, देखो ये हिटर है, अगर इनकी टीम पहले बैटिंग करती है तो आप इनको ट्राई कर सकते हो। इनके नाम चौदह टी टेन में दो सौ उनहत्तर रन है, रिसेंट फॉर्म सैंतीस एक चालीस पंद्रह दो हैं। फिर आएंगे यहाँ से डेमियन रैमसी, इन्होंने देखो टी टेन तो नहीं खेला, क्लब टी ट्वेंटी खेला है इन्होंने अपने क्लब के लिए, जिसमें चार मैच में बासठ रन, एक विकेट है, बारह ओवर डाल के, और ओडीटी के अंदर छः मैच में एक सौ तिरपन, सात विकेट है। एंथनी प्रोविडेंस है, अब देखो ये बॉलिंग अगर करवाती है ना इनकी टीम तो ये आपके लिए ट्रम्प बन सकता है, क्योंकि इसके नाम आप देखो जो अभी ये क्लब के लिए छः टी टेन के मुकाबले खेल के आया है ना, वहाँ पर उनतीस रन है और आठ विकेट है, ग्यारह ओवर डाल के, लगभग दो दो ओवर हर मैच में डाल रहा था। किलोन लिंच है, इसने यहाँ पर डोमेस्टिक टी टेन के चार मैच में नौ रन किए, जीरो विकेट है, पाँच ओवर डाल के। यहाँ से सफिक सेफर्ड है, ओडीटी के पाँच मैच में दो विकेट है और क्लब टी ट्वेंटी के तीन मैच में जीरो विकेट है। डुआन मुर्रे है, ये आपको विकेट कीपिंग सेक्शन में दिखेगा, लेकिन ये ना अगर विकेट कीपिंग नहीं करता है तो ये बॉलिंग भी करवा सकता है और ये आपके लिए ट्रम्प बन सकता है, क्योंकि ज़्यादातर लोग रख रहे हैं अटो जेम्स को, लेकिन अगर ये बंदा विकेट कीपिंग नहीं करता है तो बॉलिंग करवा सकता है। दो डी टेन के मुकाबले में इनने अठारह रन किए, दो विकेट है और क्लब टी ट्वेंटी के एक मैच में सोलह रन, जीरो विकेट है। जॉन रस जगेसर भाई ये भी बहुत हाई लेवल का प्लेयर है, ये भी खेला हुआ है यहाँ पर सीपीएल वगैरह। तेरह मैच में ग्यारह विकेट है, रिसेंट फॉर्म एक विकेट, जीरो विकेट, एक विकेट, जीरो विकेट, एक विकेट है। जबारी मिल्स है, नौ मैच में तीन विकेट है, रिसेंट फॉर्म दो विकेट, जीरो विकेट, दो विकेट, एक विकेट और जीरो विकेट है। यहाँ से पिक करेंगे मार्क दियाल, डिरोन डगल्स, ट्रेंस हिंस। नीचे से मैं यहाँ पर टीम में रखूंगा अथोन, यहाँ से एंथनी प्रोविडेंस अच्छे प्लेयर हैं, इनके अलावा नीचे से जॉन रस जगेसर हैं और अगर टीम पहले बॉलिंग करे तो आप जवारी मिल्स को भी रख सकते हो। बेंच पर कौन है? डेनियल कूपर, टी टेन के एक मैच में जीरो विकेट है और अनिल खान है, ओडीडी के दो मैच में बत्तीस रन दस विकेट है। ध्यान रखो दो मैच में दस विकेट थे, लेकिन ये ओडीडी का मैच था यहाँ पर जो पचास ओवर के मैच होते हैं। और अकीम चंदलेर का रिसेंट फॉर्म देख सकते हो, सात एक विकेट, एक wicket, zero wicket, no batting, zero wicket है। एनालिसिस वाला जो पार्ट इस मैच का वो हो चुका है कंप्लीट। चलेंगे डेमो टीम की तरफ, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिए। अभी चलते हैं यहाँ पर डेमो टीम की तरफ। नेक्स्ट स्लाइड में आपको डेमो टीम मिल जाएगा, लेकिन उससे पहले ना आपका टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन होना जरूरी है, क्योंकि लास्ट मोमेंट अपडेट वहीं पर मिलेंगी। अगर आप डिस्क्रिप्शन से टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन होना चाहते हो, वीडियो के टाइटल में जाना, मोर पर क्लिक करना, आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पहुंच जाओगे, वहां पर आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। या फिर अगर आप कमेंट सेक्शन में जाओगे तो वहाँ पर जो सबसे पहला कमेंट आपको मिलेगा टॉप पर पिन किया हुआ, उसमें भी आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। तो दोनों जगह से जाकर आप ईजिली टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। अभी देख लेते हैं यहाँ पर डेमो टीम।
डेमो टीम में मैंने विकेट कीपिंग सेक्शन से रखा है डी मुर्रे को। रीजन मैं आपको बता चुका हूं कि अगर ये विकेट कीपिंग नहीं करता है तो ये बॉलिंग करवा सकता है। और बैटिंग सेक्शन से सी कूपर, डी डगल्स, के कालीचरण, ऑलराउंडर सेक्शन से मार्क दियाल, जी पॉप, टी हिंस और ए प्रोविडेंस और बॉलिंग सेक्शन से जॉन जगेसर, जस्टिन गंगू और के दिल्लोन। Captain Mark Deyal, vice captain T Hinds है। लेकिन फाइनल टीम जो भी रहेगी ना वो आपको मिलेगी टेलीग्राम चैनल पे, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में सबसे पहले कमेंट में टॉप पर पिन किया हुआ आपको मिल जाएगा। धन्यवाद।